Hello and welcome to divine connection. कैसे हैं आप सब लोग? मैंने कुछ टाइम पहले आ, एक रिचुअल 11 11 रिचुअल आप लोगों के साथ शेयर किया था। बहुत अच्छा रिस्पॉन्स मुझे मिला है, बहुत लोगों को रिज़ल्ट मिला है और जिनको रिज़ल्ट नहीं मिला है, हो सकता है कि उनकी वाइब्रेशन बहुत ज़्यादा लो हो, तो बहुत ज़रूरी है अपनी वाइब्रेशन पर काम करना। ठीक है, अब उस वीडियो पे भी बहुत सारे कमेंट्स आए हैं कि क्या हम एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर में इस रिचुअल को कर सकते हैं, या फिर बहुत लोग मुझसे नॉर्मली भी पूछते हैं कि मैम हम एक ऐसे रिश्ते में हैं, हम एक शादीशुदा इंसान से प्यार करते हैं या हम दोनों ही शादीशुदा हैं और हम दोनों एक दूसरे से प्यार करते हैं, तो क्या हमारे लिए एलओए काम करेगा या रिचुअल्स काम करेंगे। बहुत सारे मैसेजेस आ रहे हैं और बहुत सारे लोग मुझसे मिल रहे हैं इस तरीके से, इस तरीके के लोग कनेक्ट हो रहे हैं जो इस तरीके के रिलेशनशिप में हैं, जहाँ पर वो मैरिड है या मैरिड पर्सन के साथ रिलेशनशिप में हैं। तो आज का वीडियो उन्हीं लोगों के लिए मैं बना रही हूँ कि आपको अगर manifest करना है अपने पर्सन को तो आप कैसे manifest करेंगे। देखो, सबसे पहले तो एक चीज़ समझो, कल परसों भी मैंने एक काउंसलिंग ली थी जिसमें आ, मैंने एक लेडी की काउंसलिंग ली थी और वो इसी तरीके की प्रॉब्लम को फेस कर रही थी। कहीं ना कहीं ना हमारे अंदर एक गिल्ट आ जाता है, जो भी आ, इंसान इस तरीके के रिलेशनशिप पे है कि वो कुछ गलत कर रहा है। मैं देखिए कभी भी इस चीज़ को सपोर्ट नहीं करती हूँ कि आप अगर अपनी शादी के बाहर किसी की इंसान के साथ रिश्ते में हैं तो आप बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। ऐसा कुछ नहीं है कि मैं इन लोगों को या इन आ, इस तरीके के रिश्ते को सपोर्ट कर रही हूँ। बात सिर्फ से ये है कि ना मैं सपोर्ट करती हूँ और ना मैं इनके ख़िलाफ़ हूँ, ना मैं कभी ये बोलूँगी कि आप कैरेक्टरलेस हो, आपने अगर ये कर लिया तो आप you know आपको सोसाइटी में रहने का हक नहीं है या आपको शर्म आनी चाहिए। इस तरीके की बातें भी मैं नहीं करती हूँ क्योंकि मैं ऐसा फील नहीं करती हूँ, मैं ऐसा नहीं मानती हूँ। कोई भी चीज़ अगर आपका इंटेंशन वहाँ पर क्लियर है लेकिन आप एक फीलिंग में हो तो ना वो सही है ना वो गलत है, वो सिंपल एक फीलिंग है जो आपके अंदर से आई है। तो हमें कोई भी हक नहीं बनता कि हम किसी पर्सन को जज करें, जो कि ज़्यादातर सोसाइटी में होता है कि अगर आप इस इस तरीके के रिलेशनशिप में हैं तो आप पर सिंपल एक लेबल लगा दिया जाता है कि आप चीटर हो, आप you know आप एक सोसाइटी के ख़िलाफ़ काम कर रहे हो और आप कैरेक्टरलेस हो, आपको you know इस तरीके की चीज़ें बोली जाती हैं कि आप गिल्ट में आ जाएं, जो कि बहुत ही लोअर वाइब्रेशन है।
तो मैं एक चीज़ बोलूँगी, पहली बात कि इसमें गिल्ट में आने की ज़रूरत नहीं है। इस चीज़ को अगर हम सोसाइटी के लेवल से रखें तो वो तो बहुत कुछ बोलेगी, लेकिन आप इसको अगर स्पिरिचुअली समझें, जो मैं समझाने की कोशिश करूँगी, क्योंकि मैं नहीं चाहती हूँ कि जो भी पर्सन के मन में ये ख्याल आता है कि अगर उसको किसी इंसान से प्यार हो गया है और शादी के बाहर किसी इंसान से प्यार हो गया है तो वो बहुत बड़ा पापी है, तो प्लीज़ इस चीज़ को समझिए, आपने कोई ऐसा पाप नहीं किया है। मैं ये नहीं कहती कि बहुत अवार्ड विनिंग काम कर दिया है, लेकिन कोई पाप भी नहीं किया है। इस चीज़ को प्लीज़ समझिए। देखिए, स्पिरिचुअली अगर मैं बात करती हूँ तो मैं बात करती हूँ जन्मों की, कि आप बहुत सारे जन्म लेकर आए हैं। आप एक चीज़ सोचिए कि जब आप इस दुनिया में आए हैं तो आप बहुत कुछ भूल कर आए हैं, यानी कि पिछले जन्मों का आपको कुछ भी याद नहीं है, क्योंकि अगर पिछले जन्म आपको याद रहते तो लाइफ बहुत बहस हो जाती, जीना मुश्किल हो जाता हमारा। लेकिन यूनिवर्स ने क्या किया है, ईश्वर ने क्या किया है, एक कोरे कागज़ की तरह हमें भेजा है। लेकिन कर्मों का सिद्धांत हमारा पीछा नहीं छोड़ता, कर्म तो पीछा नहीं छोड़ते ना, तो कर्म पीछा नहीं छोड़ते तो कर्म बंधन भी पीछा नहीं छोड़ता है। और जिस इंसान के साथ कर्म बंधन होता है वो इंसान भी पीछा नहीं छोड़ता है, और वो इंसान कभी ना कभी आपकी लाइफ में, किसी भी लाइफ में आ जाता है। मानकर चलिए कि आप पास्ट लाइफ में किसी इंसान के साथ रहकर आए हैं और बहुत ही प्यार भरे रिश्ते में रहकर आए हैं। मान लीजिए आप उनके हस्बैंड थे या वाइफ थी, बहुत प्यार था आप दोनों में, और कुछ जन्मों में, एक दो जन्मों में आप उनके हस्बैंड वाइफ थे या प्रेमी प्रेमिका थे या बहुत ही इंटेंस कनेक्शन में थे, और आज वो इंसान आपके सामने आ गया, और आज वो इंसान, आपकी शादी हो चुकी है, उस इंसान की शादी हो चुकी है, लेकिन वो आपके सामने आ गया। अब इस स्थिति में अगर आपको याद होता, मान लीजिए वो मेमोरीज आपके अंदर आ जाए कि आप इसके जीवन साथी थे किसी जन्म में, तो आपकी फीलिंग क्या होगी? आपको प्यार आएगा ही आएगा उस पर्सन पे, वो यादें आ जाएंगी कि जो पल आपने उसके साथ बिताए थे, लेकिन वो यादें नहीं आती हैं। लेकिन आपकी सोल तो जानती है, आपका सबकॉन्शियस तो जानता है कि कनेक्शन था, और वो इंटेंस कनेक्शन जब हावी हो जाता है ना, क्योंकि सोल जानती है, सोल अपने आप उस पर्सन की तरफ जाएगी, आपका सबकॉन्शियस सब जानता है, तो आप कैसे उस फीलिंग से खुद को रोक पाएंगे? एक तरफ तो लोग बोलते हैं प्यार किया नहीं जाता, हो जाता है, और जब हो जाता है तो लोग बोलते हैं यहाँ क्यों किया। तो ये तो दो तरफा बातें हो गई जो समझ से परे है। बात यह है कि अगर फीलिंग आती है तो यहाँ पर खुद को गलत समझ लेना बिल्कुल गलत बात है। आपको बिल्कुल भी अपने आप को गलत नहीं समझना चाहिए। आपने कोई गलत काम नहीं किया है, क्योंकि कोई भी इंसान अगर आपकी लाइफ में आया है तो उसका एक पर्पस है, कुछ लर्निंग करने के लिए वो आपकी लाइफ में आया है, कुछ सिखाने के लिए हो सकता है वो आपकी लाइफ में आया है।
है ना? ऐसे ही नहीं आ गया, या फिर कोई ना कोई कनेक्शन आपका उस इंसान के साथ ज़रूर था, इसीलिए वो आपकी लाइफ में आया है। तो manifest तो आप ऑलरेडी उस इंसान को कर चुके हैं। जो क्वेश्चन पूछते हैं ना कि हम manifest कैसे करें, manifest कर लिया आपने। हो सकता है कुछ टाइम पहले आप लोगों से बोलते हो कि भाई इस तरीके के रिलेशनशिप में मत पड़ना, आप अपने फ्रेंड से बोलते हो इस तरीके के रिलेशनशिप में मत पड़ना, बहुत गलत चीज़ होती है, बिल्कुल खिलाफ हो इस चीज़ के आप, एक्स्ट्रा मैरिटल बहुत गलत बात होती है, आप लोगों को समझाते हो, लेकिन आज आप खुद ऐसे रिश्ते में पड़ गए हो। हो सकता है आपके साथ ऐसा हुआ हो, क्योंकि कहीं ना कहीं आपने उसको manifest कर ही लिया। क्योंकि जब हमारे दिमाग में ये चीज़ होती है कि मेरे साथ अगर हो ना, मैं तो कभी नहीं कर सकती, इसने कैसे कर लिया, जजमेंटल हो गए आप उस इंसान के प्रति, आप भी manifest कर लेते हो कहीं ना कहीं वो चीज़ और वो कनेक्शन, उसका क्या करोगे अगर वो आपकी लाइफ में आ गया तो उस इंटेंसिटी से कैसे बचोगे? तो manifest तो ऑलरेडी कर चुके हो। अब बात आती है कि मेरी को उस इंसान से प्यार हो गया है, उस इंसान को भी चलो मुझसे प्यार है, अब क्या किया जाए? तो एक चीज़ समझो, यहाँ पर मैं टेक्निक लगाने से हमेशा मना करती हूँ, क्योंकि मैं अगर इसको स्पिरिचुअली लेती हूँ और बोलती हूँ कि आपने कोई गलती नहीं की है, आपसे कोई गुनाह नहीं हुआ है अगर आप किसी के लिए फील कर रहे हो इवन आफ्टर मैरिज, लेकिन क्योंकि आप मैरिज में हैं तो आप एक सोसाइटी में हैं, उस चीज़ की भी आपको कदर करनी पड़ेगी। क्योंकि अगर आप उस इंसान को manifest करने के लिए कोई टेक्निक लगाते हैं तो क्या होता है कि वो इंसान तब भी आपकी तरफ आ जाएगा, ऑलरेडी आ ही गया है आपकी लाइफ में, लेकिन तब वो क्या करेगा, उसकी बीवी है, मान लीजिए आप एक लड़की है, आप manifest कर रहे हैं, उसका बीवी है, उसकी, उस इंसान का, उसके बच्चे हैं, उनका कोई कसूर नहीं है, उनका कोई कसूर नहीं है कि आप दोनों का कनेक्शन था, चाहे पास्ट लाइफ कनेक्शन था और आज के टाइम में आप लोग मिल गए हैं, इसमें उन लोगों का कोई कसूर नहीं है, कसूर आपका भी नहीं है। लेकिन इसीलिए आपको उस चीज़ को समझते हुए, उस चीज़ की इंटेंसिटी को समझते हुए कोई भी ऐसा काम नहीं करना है जहाँ पर दूसरों, दूसरे लोगों की ज़िंदगियाँ बर्बाद हो, आपका जो भी पर्सन है उससे जुड़े लोगों की लाइफ बर्बाद हो या आपसे जुड़े लोगों की लाइफ बर्बाद हो, क्योंकि उन लोगों का कोई कसूर नहीं है। तो इस चीज़ को समझना बहुत ज़रूरी है। इसलिए मैं बोलती हूँ ऑलरेडी manifest वो पर्सन हो गया है, अब मैनिफेस्टेशन की टेक्निक लगाने को आपकी कोई भी ज़रूरत नहीं है। अगर आप इस चीज़ को स्पिरिचुअली समझ कर इसको मानते हो कि यूनिवर्स ने मिला दिया उस पर्सन के साथ, तो यूनिवर्स को सरेंडर कर दो, सिंपल। कभी भी गिल्ट नहीं आएगा आपके अंदर। सरेंडर टू द यूनिवर्स, जो होगा होगा। मुझे अपनी तरफ से कुछ गलत नहीं करना है कि मैं कोई टेक्निक लगाऊं, कोई स्पेल करूं, वो पर्सन मेरे पास आ जाए, अपने बीवी बच्चों को छोड़ दे या फिर वो अपने हस्बैंड को बच्चों को छोड़ दे। इस तरीके का कोई काम आपको नहीं करना है जहाँ पर आप इस तरीके का बैड कर्मा क्रिएट करें।
अगर आप इस चीज़ को पवित्रता से लेते हैं, इस चीज़ को समझते हैं, इस चीज़ की गहराई को समझते हैं, अपने प्यार को इज्जत देते हैं, तो आप कभी भी इस तरीके का काम नहीं करेंगे जहाँ पर किसी इंसान की भावनाएँ हर्ट हो जाए या किसी इंसान की ज़िंदगी ख़राब हो जाए। इसीलिए मैं हमेशा बोलती हूँ, कोई टेक्निक मत यूज़ किया करो, सिंपल यूनिवर्स को सरेंडर कर दिया करो कि जो होगा होगा। मेरे दिल में जज्बात आए हैं, मैं उसकी कदर करती हूँ और मैं किसी गिल्ट में नहीं हूँ, लेकिन मुझे कुछ गलत नहीं करना है। तो कोई मैनिफेस्टेशन की टेक्निक आपको करने की ज़रूरत नहीं है, कोई रिचुअल, कोई स्पेल करने की ज़रूरत नहीं है आपको इस केस में, और ना ही किसी तरीके का गिल्ट पालने की ज़रूरत है कि मैंने कौन सा पाप कर दिया। और जो लोग जज करते हैं, करने दीजिए। जो आपको लेबल लगाते हैं कैरेक्टरलेस का या किसी भी चीज़ का, चीटर का, करने दीजिए, शायद वो उस चीज़ को ना समझे। हाँ, कुछ लोग ज़रूर ऐसे होते हैं जो इस चीज़ को बड़ा you know वैसे लेते हैं कि यार ये एक्स्ट्रा मेंटल, आज ये, कल वो, परसों वो। कुछ लोग इस तरीके होते हैं, तो भाई उन लोगों का तो फिर भगवान ही मालिक है, उन लोगों का कोई कुछ नहीं कर सकता। लेकिन अगर आप इस रिश्ते को वाकई में प्यार देते हैं, इसकी गहराई को समझते हैं, इज्जत देते हैं, तो आप कभी भी कोई भी ऐसा काम नहीं करेंगे जिससे और लोगों की लाइफ ख़राब हो या और लोगों को हर्ट हो। Surrender to the universe simply. So thank you so much for watching my video. Bye.